दोस्तों आईए आज आपको बताते हैं कि ये जो सफेद चीनी आप खाते हैं जिसमें सल्फर बहुत मातरा में होता है उसका कड़वा सच क्या है इस वीडियो को देखने के बाद आप चीनी खाना छोड़ देंगे मैं रिकमेंड करता हूँ आप खांड या बूरा जो देसी ह होता है उसे ही खाएं आगे देखें वीडियो क्या बताया जाता है आपको जिस गन्ने से गुड़ इतना काला होता है उसकी चीनी इतनी सफेद कैसे हो गई कैमिकल्स उसमें डाले जाते हैं और मैं एक चीनी मिल के अधिकारी जो मैनेजर है मैं उनकी बात आपको बता रहा हूँ उन्होंने कहा कि मुझे लगभग बारा साल हो गए चीनी मिल में काम करते हुए और जब से मैंने काम करना शुरू कर दिया चीनी मिल में तब ही से मैंने घर में चीनी लाना ही बंद कर दिया मैं तब से अपने बच्चों को चीनी खिलाता ही नहीं हूँ जबकि नौकरी से सेलरी वहीं से मिलती है, मगर चीनी नहीं, मैंने कहा कि आखिर कौन सी घटना घटी जिसके कारण से आप ने ऐसा किया, तो उन्होंने बता एक छूटी सी घटना, कि चीनी मिल में जो ये पानी निकलता है न, चीनी के बनने के बाद उस प्रोसेसिंग में जो आपको भी पता चलेगा, वो टंकी में वो पानी रखा जाता है, लेकिन रोज रोज प्रोसेसिंग हो रहा है, रोज चीनी बन रही है, रोज बहुत सारा पानी आ रहा है, तो आखिर कब तक एक टंकी की छमता है न, कितने दिनों तक वो टंकी खाली रहेगी, भर जाती है, कितना खर्च आएगा, तो बेहतर होगा रात के अंधेरे में कहीं खेत में डाल देते हैं, चुकि जनरली फैक्टरिया तो होती हैं ऐसे ही, बिराने में, तो कहीं डाल देते किसी खेत में, क्या पता चलेगा पानी है, कि चीनी मिल का पानी है, क्या है, तो ये सोच कर मैनेज इस कतान पता करने लगा कि आखिर क्या हुआ मेरे खेत में, जब चेकप कर आया वो मिटी का, तो पता चला कि इसमें तो चीनी मिल का जो वेस्ट मैट्रियल है, वो डाला गया है, तब उसको ख़वर मिली कि हा गऄ, किसी स्टाप ने बताया कि हा, हमारे चीनी मिल से ही पानी डाला गया था आपके खेत में और पूरी मिट्टी बंजर हो गई उसने केस कर दिया और चीनी मिल वाले को मुआबजा देना पड़ा लाखो रुपे कि जो मिट्टी को बंजर कर दे वो इनसान के शरीर में जाय तो क्या करें उसी के बाद से मैंने अपने घर में चीनी लाना बंद कर दिया और सच्चाई है लगबग अगर आप देखेंगे तो अंग्रेजों के आने के समय अंग्रेज पहला चीनी मिल इन्होंने भारत में ही अंग्रेजों का लगा और अंग्रेजों ने चीनी की शुरुआत की भारत के लोग बुड़ खाते थे चीनी नहीं खाते थे उन्होंने बहिसकार किया बिल्कुल नहीं लेकिन चीनी और चाय पती दोनों के लिए लोगों को तयार किया गया था चाय पिला पिला कर फ्री में चीनी के लिए तयार किया गया और चाय के लिए भी तयार किया गया अंग्रेज ने जब से यह शुरू किया है और पिछल जो गर्व वती हो, गर्व काल के दौरान अगर चीनी का सेवन अगर कोई बहन कर रही हो, तो चांसे जादा होते हैं गर्व पात होने के, कोई मा अगर बच्चे के जन्म से पहले, एक साल पहले से ही चीनी छोड़ दे, और समानिय भोजन करे, अपना ही दूद बच्चे को पिलाए, और कमसे कम पांच साल तक बच्चे को चीनी ना खिलाए, खुद को चीनी ना खिलाए, उस बच्चे को कभी भी ऑस्ट्योपॉरोसिस की समस्या नहीं हो सकती, कैलसियम की कमी उसके शरीर में कभी नहीं होगी चीनी जब जाती है आपके शरीर में तो बाहर जब निकलती है तो अकेले नहीं निकलती कैलसियम लेकर निकलती है चीनी कैलसियम लेकर निकलती है हड़ियों को गला कर निकलती है और जिसके शरीर में केल्सियम की कमी हो जाती है उसके शरीर में मैगनीशियम, पोटेशियम, आइरन सब की कमी हो जाती है केल्सियम वो तत्तो है कि जिसके शरीर में कम हो जाए सारे तत्तो कम हो जाएगे और केल्सियम के खीमत पे चीनी हम खाते है भारत, पाकिस्तान, बंगला देश, नेपाल, ऐसे कुछ देशों के अलावा दुनिया के बहुत सारे ऐसे रास्ट हैं जहां चीनी का इस्तमाली नहीं होता, आज भी चीनी खाते नहीं, बहुत सारे देश नहीं खाते बिल्कुर, आप गुड़ खाया करिए, वो ज्यादा बे